यहाँ पर देख सकते हो हमारे पास चार amplifier है, दो Ahuja की amplifier है और साथ ही साथ दो ठो यहाँ पे amplifier जो है stranger की है और साथ ही साथ हमारे पास यहाँ पे डी ए ट्वेंटी है और साथ ही साथ stranger की ये हमारी mixer है। तो कुछ इस प्रकार से आज की सेटअप है गाइज, देख सकते हो। और इस सेटअप में आप लोगों को हम बताने वाले हैं कि किस प्रकार से ये सारे amplifier को एक्सेसरीज के मदद से सीरीज कर सकते हो और पूरा फुल पावर के साथ आप डीजे साउंड सिस्टम को चला सकते हो, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम अंकित है और आप देख रहे हैं Dj Ankiq.
सबसे पहले मैं बता दूं वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
चलिए, बहुत सारे लोग मेरे को कमेंट कर रहे थे कि भाई आप एक ऐसा वीडियो लाओ जिसमें दो amplifier जो कि पावर amplifier हो और साथ ही साथ दो ऐसे amplifier हो जिससे हम ट्यूटर या हॉर्न चला सके, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार की सेटअप हमने लाई गाइस, देख सकते हो। यहाँ पे दो पावर amplifier है जो कि चार चार हज़ार वाट के amplifier है, साथ ही साथ हमारे पास दो ठो और amplifier है जो कि पाँच सौ पाँच सौ वाट की amplifier है। तो ये ट्यूटर या ड्राइवर यूनिट को चलाने के लिए बेहद अच्छा amplifier है। तो कुछ इस प्रकार से, और सारे एक्सेसरीज को कनेक्ट करने के लिए हम यहाँ डी ए ट्वेंटी का यूज करेंगे, साथ ही साथ हमारे जो mixer है ये यूज करेंगे। तो हमारे पास यहाँ पर देख सकते हो six point five, six point three M M की जैक जो है ये हम यूज करेंगे ये सारे amplifier को कनेक्ट करने के लिए। तो यही जैक सब अधिकतर यूज होता है गाइस हमारे इधर, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो ये पूरे जो है amplifier रखे गए हैं। और गाइज यहाँ पे सबसे पहली बात ये नहीं है कि आप amplifier को कनेक्शन कर सकोगे, मतलब ऐसा तो सब लोग कर सकेंगे कि किस प्रकार से amplifier को कनेक्शन किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले समझने वाली ये बात है कि आप कौन सा amplifier से क्या चीज़ चला रहे हो, ठीक है। तो सबसे पहले गाइस जो भी चीज़ हम चलाएंगे, जो चार amplifier मेरे पास है, तो जो भी चीज़ चलाएंगे वो आपको हम बताते जाएंगे ताकि आप समझ सको और वही काम आप भी कर सको, ठीक है। ऐसा नहीं कि कनेक्शन कर दिया भाई ऐसे तैसे हो गया, ठीक है, कुछ ऐसा नहीं करना है। तो ये वीडियो जो है, ये वीडियो बहुत सारे लोगों का डिमांड था गाइज, तभी मैं ला रहा हूँ वीडियो लाओ जिसमें हमारे पास दो पावर amplifier हो, साथ ही साथ दो ऐसे amplifier हो जो ट्यूटर या ड्राइवर यूनिट को चला सके, ठीक है। तो कुछ इसी प्रकार से आज है और बहुत सारे लोग मेरे को कमेंट किए थे कि भाई कुछ इस प्रकार से वीडियो लाओ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और साथ ही साथ आपको बताते हैं कि कौन सी amplifier से मेरा क्या चल रहा है, तभी आपको समझ में आने वाला है, और साथ ही साथ किस प्रकार से डी ए ट्वेंटी में कनेक्शन करेंगे। चलिए वीडियो को कंफर्म कर देते हैं कि गाइज कौन सी amplifier से हमारी क्या चल रही है, और साथ ही साथ ये भी बताएंगे स्पीकर कैसे चला सकते हो, ठीक है।
पहले आपको हम
तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि ये जो हमारी amplifier है ये चार टॉप चला रही है, और साथ ही साथ ये जो amplifier है ये बेस चला रही है हमारी, जो कि डबल अठारह का जो बेस आता है वो चला रही है, ठीक है। और ये चार टॉप हमारी चल रही है इससे, आप मान लो फिलहाल के लिए मैं बता दे, बता दे रहा हूँ। और साथ ही साथ हमारे ये जो amplifier है और ये amplifier से हमारे ट्यूटर चल रहे हैं जो कि टॉप के ऊपर रहते हैं, और अगर हम ड्राइवर यूनिट को भी देंगे तो एक amplifier से देंगे, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से सारा चीज़ जो है हमारे कंफर्म हो चुके हैं कि कौन से amplifier से क्या क्या चीज़ हमारी चल रही है। तो चलिए कनेक्शन करते हैं, उसके बाद शुरू करते हैं। कुछ इस प्रकार से जैक ले लेनी है आपको, और ये जो जैक है ये आपको दे देनी है गाइस। यहाँ पे देख सकते हो stranger के S P B four K तो ये जो आपकी जैक है ये इनपुट में चल जाएगी और ये इनपुट है इसमें चल जाएगी। यहाँ पे एक और जैक का सुविधा दिया है, ये भी आप यूज़ कर सकते हो। तो मेरे पास हम लोग जो लोकल यूज़ करते हैं गाइस ये यूज़ करते हैं। तो चलिए कनेक्शन को करते हैं, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से इसे दोनों को इंस्टॉल यहाँ पे कर देना दोनों को गाइज, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं होगी इंस्टॉल करने के बाद। और गाइज यहाँ पे आपको मैं बता दूं कि लाइव जो स्पीकर है ना वो स्पीकर में नहीं चला सकता, क्योंकि यहाँ पे अभी गाइज देख सकते हो रात के नौ बज रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, चलाने का चला देता। लेकिन गाइज आपको जिस प्रकार से मैं सेटिंग्स बता रहा हूँ ये ईजिली और आप भी समझ जाओगे, ठीक है, और आप भी ईजिली चला सकोगे। तो कुछ इस प्रकार से दे देनी है। और ये जो दो निकली हमारी गाइज कुछ इस प्रकार से, जो हमारे यहाँ से दो जाएगी जैक और ये दो जैक निकली, ये आपको डी ट्वेंटी में जाना है गाइज। और यहाँ पे डी ट्वेंटी में आप देख सकते हो हमारे पास दो चैनल मिल जाते हैं, जो कि लेफ्ट और राइट के ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हो, और अभी आउटपुट के, ठीक है। तो दो चैनल मिल जाती है आपको, तो किसी में भी आप दे सकते हो राइट या लेफ्ट। हम अब अभी यहाँ पे लेफ्ट पे दे देते हैं गाइज, कोई भी इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो ये देख सकते हो हमारी जो एक amplifier है वो हो चुकी है कुछ इस प्रकार से कनेक्शन। तो देख सकते हो ये हमारे stranger की S P B four K है, ये हो चुकी है कनेक्शन, देख सकते हो। अब चलिए शुरू करते हैं, एक और जो amplifier है उसे भी कर लेते हैं गाइस। तो ये जो हमारी जैक है, तो ये जैक को आपको यहाँ पे दे देना है इनपुट में, कुछ इस प्रकार से इसे भी इंस्टॉल कर देना है दोनों ये जैक में। आप यहाँ पे ये भी जैक का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल मैं उसका नाम भूल जा रहा हूँ, क्योंकि अधिकतर गाइज हम लोग जो भी जैक यूज़ करते हैं ये ये वाला जैक यूज़ करते हैं, सिक्स पॉइंट थ्री एम एम का जैक या सिक्स पॉइंट फाइव एम एम का जैक जो होता है ये हम यूज़ करते हैं, ठीक है। अब गाइज यहाँ पे जो हमारी एक amplifier है वो चल चुकी है लेफ्ट में, ठीक है। तो ये जो हमारी जाएगी इसमें राइट में नहीं लगाना गाइज, आपको मैं बता देता हूँ कि राइट में नहीं लगाना है। यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि आप ड्राइवर यूनिट या ट्यूटर भी यूज कर रहे हो। अच्छा, ये चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, ये चीज़ को भूलना नहीं है। अगर ये चीज़ को भूलोगे भाई तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो ये जो हमारी पावर पावर amplifier है ये हमें लेफ्ट में दे देनी है। सीधी सी बात बोले तो ये जो हमारी पावर पावर amplifier है वो एक चैनल में देनी है, डी ए ट्वेंटी की एक चैनल में देनी है, ठीक है। कोई भी इसमें दिक्कत नहीं होगा एक चैनल में देने के बाद, ठीक है। देख सकते हो ये जो हमारी amplifier है ये कनेक्शन हो चुकी है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। तो ये दोनों जो है ये एक चैनल में जा चुकी है जो कि लेफ्ट में। अब हमारी पड़ चुकी है भाई Ahuja. अब Ahuja को देख सकते हो यहाँ पे इनपुट का जो ऑप्शन है Ahuja का इनपुट इसमें डाल देनी है गाइज, सिंपल है पूरा। इसमें डाल के आपको जो भी जैक निकलेगा। अब इससे आपको ध्यान रखना है कि भाई इससे आपको क्या चलाना है, तो इससे हमारा जो भी है वो ट्यूटर वगैरह चलेगा। तो ट्यूटर चलेगा, मान लीजिए कि हम यहाँ ट्यूटर चला रहे हैं तो ट्यूटर में तो गाइज उतना बेस उसमें देते नहीं हैं हम लोग, आमतौर पर उसमें बेस खोलते नहीं हैं, तो इसमें बेस कम ही रखते हैं। तो इस लाइन में आपको नहीं देना है, लेफ्ट वाले जो लाइन है इसमें आप नहीं देना है, क्योंकि ये भाई हमारी बेस पूरा खुलेगी, ठीक है। तो इसको राइट में दे देना है, ठीक है, राइट में यहाँ पे दे देना है। ओके गाइज, ये राइट में चली गई। और एक जैक जो हमारा और बचा देख सकते हो कुछ इस प्रकार से, ये जो जैक है गाइज ये भी आपको दे देना है Ahuja की इनपुट में, यहाँ पे दे देना है गाइज इनपुट में। देख सकते हो ये इनपुट का लाइनिंग है, तो इनपुट में इसे दे देना है। और इनपुट में देने के बाद इसको भी आपको यहाँ पे राइट पे देना है, लेफ्ट पे नहीं देना गाइज। लेफ्ट पे देने के बाद आपका जो बेस क्वालिटी जो इसमें निकलेगा, बेस जो बनेगा, वो बेस आपका जो ट्विटर हो या जो भी चीज़ चले वो आपका ख़राब हो सकता है, उड़ सकता है और कट सकता है, सीधा सीधे अगर बोले तो। और यहाँ पे कुछ इस प्रकार से ये जो पूरा कनेक्शन ये हो चुका है गाइज, देख सकते हो। और गाइज इसमें देख सकते हो हमने यहाँ पे अभी दो जो, जो भी वायर यहाँ पे कनेक्शन कर रखे हैं भाई, ये हमारे बॉक्स चल रहे थे, साउंड बॉक्स चल रहे थे, इसके कारण मैंने यहाँ पे कनेक्शन कर रखा है। कोई भी इसमें आप लोग ये मत बताना कि भाई आप ट्विटर बारे बता रहे हो कि ट्विटर से कनेक्शन करना है तो, और आपने यहाँ पे बॉक्स पे रखा है, तो भाई यहाँ पे हम बॉक्स पे रखे हैं क्योंकि अभी साउंड बॉक्स कुछ चल रहा था, ये वाला साउंड बॉक्स, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इसको लगा रखा है। तो ये कनेक्शन हो चुकी है। अब चलिए हम अपना डी ए ट्वेंटी से अपना mixer में कनेक्शन करते हैं और आपको बताते हैं किस प्रकार से इसमें स्पीकर की वायर आपको पूरी इंस्टॉल करनी है। अब यहाँ से आपको डी ए ट्वेंटी से गाइज लेफ्ट और राइट में ये दो जैक और देना है और कुछ इस प्रकार से। और ये जो जैक जो गया है गाइज, ये हमारे दो जैक, जो दो जैक निकले हैं, ये जो कि हमारे डी ए ट्वेंटी से इनपुट से जो निकल रहे हैं हमारे दो जैक, ये जाएंगे हमारी आउटपुट में, जो कि mixer की आउटपुट में जाएगी लाइनिंग में, ठीक है। यहाँ पे इनपुट की लाइनिंग में नहीं देना है, आउटपुट के लाइनिंग में देना है, ये जो कि ईजिली सबको भी पता होगा गाइज। अब ये जो पूरा कनेक्शन है गाइज वो लोगों के लिए है जो अभी तक नहीं जान रहे किस प्रकार से कनेक्शन किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा जो कनेक्शन है वो ओके हो चुका है, देख सकते हो कुछ इस प्रकार से। और इतनी सारी जो जैक है वो कनेक्शन होती है भाई, इतनी लगती है। अब चलिए स्पीकर वाली बात थोड़ी सी कर लेते हैं कि स्पीकर वायर भाई कैसे कनेक्शन किया जाता है, किस प्रकार से जैक हम लगाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बेस की अगर बात करें तो यहाँ पे नीचे देख सकते हो स्पीकर की यहाँ पे लिखी हुई है, स्पीकर भी लिखा हुआ है भाई। तो ये दो जैक आपको मिल जाता है, यही एम्पलीफायर के साथ मिलता है। तो ये दो जैक इंस्टॉल करके आप इजीली वायर को जोड़ सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आप वायर भी जोड़ सकते हो। अब तो ऑप्शन भाई दे दिया कि आप वायर भी डायरेक्ट जोड़ सकते हो, ठीक है, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब ये दो जो एम्पलीफायर बचा, आप ट्विटर चलाओ या जो भी है वो चलाओ, ठीक है। तो हम मान लो कि हम इसे ट्विटर चला रहे हैं तो यहाँ से कनेक्शन करनी है, यहाँ से नहीं करनी है, ठीक है। यहाँ से आपको साउंड बॉक्स के लिए, स्पीकर के लिए करनी है, यहाँ से हमारी जो ट्विटर चल रही है वो उसके लिए करनी है। साथ ही साथ अगर ऊपर की बात करें, हमारे ड्राइवर यूनिट या कुछ भी चला रहे हैं तो ड्राइवर यूनिट के लिए हमको यहाँ पे देना है, ठीक है। इसमें साउंड बॉक्स अभी चल रही है इसीलिए मैंने यहाँ पे दे रखा था, ठीक है। यहाँ पे आपको स्पीकर जो कि हमारे जो हॉर्न होने वाली है वो यहाँ से चलेगी, ठीक है गाइस, हॉर्न यहाँ से चलेगी और स्पीकर वाली बॉक्स यहाँ से चलेगी। इसका भी जो कि हॉर्न यहाँ से चलेगी, स्पीकर वाली बॉक्स यहाँ चलेगी। तो ये सारे ईजिली चीज़ है, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और हाँ गाइस, जो भी चीज़ें हमने आपको अभी बताएं ये इसी प्रकार से कनेक्शन आप कर सकते हो और कोई भी दिक्कत नहीं होगी। जो भी न्यू लोग हैं, जो भी हमें बोल रहे थे कि भाई कुछ इस प्रकार की वीडियो लाओ, तो उसके लिए भाई परफेक्ट जो कि इस प्रकार की कनेक्शन है, कहीं भी आपको दिक्कत नहीं होने वाला है। ये सब आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है कि ये जो, जो भी सारे एम्पलीफायर है ना, ये एम्पलीफायर को ऐसे आपको जो भी बिजली है या जहां भी आप कनेक्शन कर रहे करोगे वहां ऐसा डायरेक्ट नहीं देना है। आप स्टेबलाइजर का यूज ज़रूर करना बिजली कंट्रोल करने के लिए, ताकि आपका जो एम्पलीफायर है वो पूरा एकदम मतलब धमाकेदार साउंड आपका निकाले, मतलब फुल वोल्टेज के साथ आपको मिले, तभी आपका जो साउंड सिस्टम है वो पूरा फुल चल सकेगा। अगर आप इजीली मतलब ऐसे ही कनेक्शन कर देते हो बोर्ड या किसी भी चीज़ में, तो वो आपके जो होंगे वो जो वोल्टेज है ना वो ड्रॉप करेंगे, तो वो पूरा मतलब सीमित वोल्टेज नहीं निकाल पाएगा उस प्रकार से, ठीक है। और आपका एम्पलीफायर भी थोड़ा सा मतलब सेफ नहीं रहेगा, ठीक है, मैं बता देना चाहता हूँ। तो आप लोग ज़रूर यूज़ करना। और ये कनेक्शन जो है ये देख सकते हो कुछ इसी प्रकार से ये पूरा कनेक्शन हो चुका है गाइस। आपको इसमें कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट करना, और साथ ही साथ अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर, कर लेना। और थोड़ी सी लंबी वीडियो होने हो गई है तो वीडियो को देखना लास्ट तक देख लिए होंगे भाई, अब लास्ट में अगर बोल रहे तो। चलिए यहाँ पे वीडियो को एंड करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।